गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग अपनी गणित की वर्कशीट पे काम करेंगे। अब जैसे कि गणित का ऊपर ही हमारा देखिए क्या है टॉपिक, एक अंकीय संख्या का बोध। अब क्योंकि प्रेरणा लक्ष्य में है, हमारे को पहली कक्षा का लक्ष्य जो है सबको पता है, तो उसी हिसाब से हमने ये वर्कशीट बनाई है। पहला प्रश्न हमारा है, छह ढूंढो और गोला बनाओ। अब ये एक हमने बच्चे को खाना बना के देना है, स्क्वायर बना के देना है, ठीक है। अब उसके अंदर हमने उसको क्या प्रश्न दिया है, छह ढूंढो और गोला बनाओ। एक तो मेरा हो गया छह, ये बच्चा इसको गोला बना लेगा, पहचान रहा है वो इसको, ठीक है। एक हो गया छह, ये बच्चा इसको गोला बना लेगा, ठीक है ना। एक हो गया छह, ये इसको हमें राउंड कर देंगे, और एक है छह ये, ठीक। हम यहाँ पर कोई भी संख्या रख सकते हैं, आठ रख सकते हैं, दस रख सकते हैं। जैसे जैसे बच्चे को संख्या आगे आती जाएगी वो वो संख्या करके सबसे आसान तरीका बच्चे को लक्ष्य तक पहुंचाने का ये है कि वो पहचान कर उसको गोला लगा ले, ठीक। अब दूसरा प्रश्न है, गोले के भीतर कितने बिंदु हैं। अब बच्चे को काउंटिंग आनी चाहिए, गोला ये उसको दे दिया, बाहर भी बिंदु हैं और अंदर भी हैं। अब उसने काउंट किया, वन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, one two three four five six. उसने यहाँ पर उत्तर लिख दिया छः, क्योंकि उसको काउंटिंग आती है। अगर हमारा जैसे जैसे बच्चा ग्यारह बारह इस तरह से दहाई की गिनती में पड़ जाएगा, हम गोलों की संख्या, बिंदियों की संख्या इसमें बढ़ा सकते हैं। दी गई संख्याओं में क्या मिलाने से सात बन जाएगा। अब यहाँ जोड़ देखिए, ठीक है ना। अब चार में कितना जोड़ूं कि सात आएगा, तो चार में पाँच छः सात, कितना जोड़ूंगी मैं इसमें, तीन, चार और तीन सात। पांच में कितना जोड़ूंगी कि सात आ जाए, पांच और दो सात। देखिए हम इस तरह से अपने प्रेरणा लक्ष्य तक बहुत आसानी से पहुंच सकते हैं। आसान क्वेश्चंस हैं। एक में छह जोड़ेंगे तो सात, ठीक। अब ये डाइस हमको अपने गणित की किट में इस बार हमारे पास डाइस आएंगे, ये पासे आएंगे। तो डिब्बे में बिंदुओं की संख्या बताओ जोड़ करके। पहले यहाँ पर हमको संख्या देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। इस खाने के अंदर कितनी है बिंदी, आठ, ठीक। इस खाने के अंदर कितनी बिंदी है, one two three four five, पाँच, फाइव मतलब पाँच, ठीक।
तो यहाँ पर पूरी हम टोटल बिंदी बना लेंगे, उसमें अभी टाइम लगेगा, वीडियो लंबी हो जाएगी फिर से। तो आठ और पाँच को टोटल करेंगे तो कितना आएगा? नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तो टोटल यहाँ पर तेरह और बच्चा इसके अंदर तेरह छोटी छोटी बिंदी बना देगा। ठीक? अब सबसे अच्छा ये है, पहले ही सीढ़ी है, खाली स्थान भरो, बच्चा भरेगा एक, उसके बाद दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। तो आज हमने ये गणित की एक सरल सी वर्कशीट देखी है। इसको हम बनाएँगे और अपने प्रेरणा लक्ष्य तक पहुँचने में यह हमें सहायता करेगी। Thank you Dr.Bhawana.